हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर मैं आपका स्वागत करता हूं और इस वीडियो के साथ या इस वीडियो में जो मैं संदेश देने जा रहा हूं वह बहुत ही इम्पोर्टेंट है। अगर मैं आपसे कहूं कि एक ऐसा जूस जिससे आप पूरे सिस्टम को डिटॉक्स या क्लीन कर सकते हैं, वो जूस कौन सा होगा? अगर मैं एक एक बात के साथ शेयर करना चाहूँ तो कुछ इस तरह से होगा कि अगर मैं कहूँ कि किस तरह से आप अपने गट को या डाइजेस्टिव सिस्टम को डिटॉक्स करें तो बहुत सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। आप ये खा सकते हैं, वो खा सकते हैं, ये पी सकते हैं, वो पी सकते हैं और आप अपने गट को साफ़ कर सकते हैं। लेकिन अगर मैं कहूँ गट के साथ आपको आपके अपने लीवर को भी साफ़ करना, जो बाइल जूस को बनाता है या बाइल सिक्रेशन देता है। फिर अगर मैं आपसे कहूँ कि आपकी किडनी को कौन डिटॉक्स करे, फिर या मैं आपसे कहूँ कि आपके ब्लड को कौन डिटॉक्स करे डिटॉक्स करे। इतना ही नहीं, अगर मैं कहूँ कि आपके आई मीन हार्ट को या फिर आपके ब्रेन को कौन डिटॉक्स डिटॉक्स करे, या फिर आपके लंग्स को किस तरह से आई मीन सफाई चाहिए और उस सफाई को कौन करे। इतना ही नहीं, अगर मैं ये कहूँ कि आपके नर्वस सिस्टम को और आपके आप कह सकते हैं कि एंग्जाइटी को कैसे आपके माइंड और ब्रेन से निकाले, वो जूस कौन सा होगा। आप कहेंगे ऐसे तो बहुत सारे जूस पीने पड़ेंगे, ये तो एक तरह से ये समझिए कि, कि पूरे के पूरे शरीर को ही आप ठीक करने की बात कह रहे हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, ये वीडियो इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत प्रिसाइज है और बहुत मैं टू द पॉइंट चीज़ों को रखूँगा। कुछ दिनों पहले की बात है कि मैं बहुत सारे, अब जैसा कि आप जानते हैं मैं कई वीडियो में शेयर कर चुका हूँ, मुझे भी बहुत सारे चैलेंजेस थे और उन चैलेंजेस के साथ मैं बहुत सारी बीमारियों का शिकार हो गया था। तब मैंने बहुत सारी टेक्निक को सीखा और तभी मुझे एक मैजिक जूस के बारे में पता चला। उसके बारे में मैंने जानकारी जैसी लेनी शुरू करी तो पेज के बाद पेज भरते चले गए और ये पता चला कि इससे बेहतरीन अमृत कोई नहीं है हमारे लिए। और कमाल की बात यह है कि इसे कोई भी अफोर्ड कर सकता है, ऐसा नहीं कि ये बहुत महंगा है। अब आपका यहाँ पर तीन चार सवाल होंगे। नंबर एक, ये जूस कौन सा है? दूसरा, इसे कैसे तैयार करें? तीसरा सवाल बड़ा इंपॉर्टेंट होगा, इसके और क्या-क्या फ़ायदे हैं जो हम नहीं जानते, जिसको मैंने या तो स्टडी किया है या मैंने लर्न किया है या फिर मैंने इसका तजुर्बा किया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा। इसके और क्या-क्या फ़ायदे हो सकते हैं, इन सब चीज़ों के साथ मैं इस वीडियो को शुरू कर रहा हूँ। एक-एक मोमेंट को आप एंजॉय करिएगा। बहुत सारी बीमारियां हो सकती हैं कि इस पार इस समय आपको परेशान कर रही हो और एक होलिस्टिक वेलनेस आपको चाहिए, जहां पर फूड की बात है तो ये जूस आपके लिए बहुत ही काम करेगा और वो भी पहले ही दिन से।
इससे पहले कि मैं इस वीडियो को शुरू करूं, आपके लिए चार गिफ्ट लेकर आया हूं, उन गिफ्ट को भी जरूर लीजिएगा। एक बुक है awaken the God of miracles, ये फ्री है आपके लिए हिंदी, इंग्लिश और गुजराती में। खूबसूरत इसमें टेक्निक्स हैं और डिवाइन डिक्लेरेशन है, इसको जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा, इसका लिंक दे दिया गया है। और तीन वर्कशॉप हैं दो-दो घंटे की। इन तीनों वर्कशॉप की खास बात यह है कि ये तीनों की तीनों प्रैक्टिकल वर्कशॉप हैं और आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट हैं। एक है Heal Your Subconscious Mind, एक है Miracle Retreat, किस तरह से अपने जीवन में चमत्कारों को आमंत्रित करें, और एक है Quantum Healing Retreat, कैसे अपनी बीमारियों को क्वांटम लेवल पर ठीक करना सीखें। इन चारों गिफ्ट के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे दिए हैं, आप इनका जरूर फायदा उठाएं अपने परिवार के साथ और इन्हें शेयर भी करें। अब आपका सवाल होगा कि वो जूस कौन सा है और उसके कौन से ऐसे फ़ायदे हैं जो आपको जानने चाहिए। आज हमारे पास ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में बहुत सारी बीमारियां, बहुत सारे चैलेंजेस आ गए हैं, मेंटल, इमोशनल, फिजिकल पेन, ठीक है ना। और ऐसा लगता है कि हम बीमारियों के बीच में एक तरह से पिसते जा रहे हैं। तो जब मैं इस जूस की बात करूंगा तो ये है पेठे का जूस, जिसे आप एस गॉड भी कहते हैं, जी ओ यू आर डी। तो एस गॉड की बात कर रहा हूं, जिसको आप सफ़ेद पेठे का जूस कहते हैं। और इसके बारे में इससे पहले कि मैं ये बताऊं ये कैसे पीना है और उसमें क्या-क्या नहीं डालना है, मैं इसके फ़ायदे बताना चाहता हूं, जिसको आप जानकर चौंक जाएंगे। पहली चीज़ ये है कि ये आपके स्टमक के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। इसमें बहुत सारा फाइबर होता है। इसकी खास बात ये होती है कि इसमें फाइबर होने के नाते इसके अंदर बहुत सारे इस तरह के फाइटोन्यूट्रिएंट हैं। जब ये आपके पेट के अंदर जाते हैं तो वहाँ पर एक विशेष प्रकार का ये एनवायरनमेंट क्रिएट करते हैं, जिससे आपके जितने भी बैक्टीरियाज हैं they feel good about themselves. और जब वो अच्छा महसूस करते हैं, अपने आप को एम्पावर पाते हैं, तो आपका डाइजेस्टिव सिस्टम बेहतरीन होता है। इतना ही नहीं, याद रखिएगा, अगर आप बहुत सारी स्किन डिजीज से परेशान हैं या फिर ऑटो इम्यून डिजीज से परेशान हैं, तो हो सकता है कि आप लीकी गट के शिकार हो गए हों, यानी कि जो आपकी आंतों के आई मीन लाइनिंग है, जो बेसिकली आपके आंतों के पॉइजन को ब्लड में जाने से रोकती है, वो लाइनिंग हो सकता है टूट गई हो, कट गई हो या फिर वो बर्बाद हो गई हो। उसे बनाए रखने के लिए इसमें एक महत्वपूर्ण आप, आप कह सकते हैं कि फाइटोन्यूट्रिएंट पाया जाता है जो हील करता है आपके लीकी गट को, यानी कि आंतों की लाइनिंग को। इसलिए बेहद जरूरी है आपके डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए। दूसरी चीज ये है इंपॉर्टेंट कि ये एक प्रोबियोटिक नेचर है इसकी। इसका मीनिंग ये है कि जो आपके पास बैक्टीरिया हैं आंतों में, जो फ्रेंडली बैक्टीरिया हैं, अगर वो उसकी कमी हो जाती है तो आप बहुत सारी बीमारियों से ग्रसित हो जाते हैं। इतना ही नहीं, उनकी कमी के कारण आपके माइंड में कई बार नेगेटिव थॉट्स का या फिर एंग्जाइटी का चलना बड़ा कॉमन हो जाता है, क्योंकि माइंड गट कनेक्शन अपने आप में एक बहुत पॉपुलर सिद्धांत है। अगर हम उन बैक्टीरियाज की संख्या को और उनको एम्पावर नहीं कर रहे हैं तो ये हमारे लिए बड़ी गलती है। 21वीं शताब्दी में स्ट्रेस और प्रोसेस्ड फूड खाने की वजह से हम अपने बैक्टीरियाज की जो जनसंख्या है उन्हें कम करने लगते हैं। याद रखिएगा, पेठे का जूस सबसे पहला काम ये करता है कि यह आपकी आंतों में जाकर उन बैक्टीरियाज की कॉलोनी को एम्पावर करता है और उन्हें और स्ट्रोंग बनाता है, जिससे आप, आप यूं समझिए कि जब आपका पेट ठीक है तो आपका पूरा सिस्टम ठीक है। यही नहीं, तीसरी चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है, इसके अंदर जो फाइबर है और इसके साथ कुछ न्यूट्रिएंट हैं, वो जब आपके आंतों में जाते हैं तो इस तरह का एक माहौल क्रिएट करते हैं कि आपको फुलनेस का एक फीलिंग रहती है कि आपका पेट भरा हुआ है और आपको बेकार की चीज़ों को खाने का मन नहीं करता। इससे आपका वेट यूं समझिए कि कम होने लगता है और आप स्लिमनेस की तरफ जाने लगते हैं। इस प्रोसेस में सिर्फ वेट ही कम नहीं होता, यूं समझिए कि जो आपकी बॉडी के toxins हैं वो भी बॉडी रिलीज करने लगती है। याद रखिएगा, फैट को जैसे होल्ड करती है बॉडी, वैसे ही बहुत सारे toxins को भी होल्ड करती है। एक बार जैसे ही हम अपनी बॉडी को एक माहौल देते हैं रिलीज करने का चीज़ों को, इसको बॉडी करने लगती है रिलीज, और इसी को हम होम्योस्टेसिस कहते हैं, यानी कि शरीर का अपनी आई मीन जो नॉर्मल दशा है, जो आइडियल आदर्श दशा है, उसमें आने की प्रक्रिया को शरीर शुरू कर देता है और उसमें पेठे के रस का बहुत बड़ा योगदान है। अगर मैं चौथी चीज कहूं तो आपके शरीर में, बहुत सारे लोगों के शरीर में इन्फ्लेमेशन है, कभी पेट दुखता है तो कंधे दुखते हैं, कभी मस्कुलर पेन होता है, तो कई बार ऐसा लगता है कि आपकी नसें नाड़ियां दुख रही है, और फिर आप क्या करते हैं, एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स लेते हैं, उससे पेट खराब होता है, दूसरा सिस्टम खराब होता है, क्योंकि वो अनवांटेड केमिकल है। क्या आप जानते हैं जो आप पेठे का रस है वो आपके लिए एंटी इन्फ्लेमेटरी है, यानी कि आप अपनी बॉडी में चलते हुए इन्फ्लेमेशन को एस, एस गॉड के द्वारा, यानी कि पेठे के रस के द्वारा पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। इसके साथ पांचवी चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, कि वो है आपकी किडनीज। कई बार हमारे पास हमारा बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट्स किडनी है, कई बार हम इनकी कोई देखरेख नहीं करते। सही बात तो है, कभी देखरेख नहीं करते, जबकि इनको देखरेख की आवश्यकता है। हार्ट की तरह या बाकी और मेन पार्ट्स की तरह आपकी किडनी 24/7 आपके लिए काम करती रहती है। वहां पर डिफरेंट तरीके का माहौल होता है, वहां एसिडिक माहौल होता है, क्योंकि आपके वो toxins को वो एक तरह से फिल्टर करती है, बाहर फेंकती है। उसके बाद वहां पर कई बार स्टोन बनने लगते हैं।
कई बार आपकी स्ट्रेस के कारण, कई बार आप गलत तरीके से चीज़ों को पी रहे हैं, खा रहे हैं, वो फिल्टरिंग खराब होने लगती है या उसके छेद आपकी किडनी के खराब होने लगते हैं। इसलिए वहाँ पर आपको एक बेसिकली एक एनवायरनमेंट चाहिए, वो है एल्कलाइन। और दूसरे वहाँ पर आपको एक चीज़ और चाहिए जो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको समझनी होगी। आपकी किडनी कई बार स्ट्रेस आपके पास है तो आपकी किडनी आपके ब्लड आई मीन वाटर को रिटेन कर लेती है और कई बार तेरह पाउंड वाटर हमारी बॉडी में एक्स्ट्रा रिटेन रहता है क्योंकि किडनी उन्हें छोड़ना नहीं चाहती जब आप स्ट्रेस में होते हैं। ऐसे में हमें एक ऐसा प्रोडक्ट चाहिए जो डाययूरेटिक हो, यानी कि जो यूरिन को बाहर फेंकने के लिए क्रिएट करे उस सिस्टम को। इसमें फॉस्फोरस है आपके इस जूस में। अगर आप इसे पीना शुरू करें तो आप पाएंगे कि बार-बार आप बाहर बार यूरिन जा रहे हैं और आपका वेट घट रहा है। इतना ही नहीं, आपकी जो किडनीज हैं दे आर गेटिंग एम्पावर्ड और उनका जो डिटॉक्सिफिकेशन है वो शुरू हो चुका है। छठी चीज अगर मैं आपसे कहूं वो है आपका ब्लड। यहां पर आपको ध्यान से सुनना होगा। आपके ब्लड में डब्ल्यूबीसी यानी कि व्हाइट ब्लड सेल्स घूमते रहते हैं। दूसरी बात, जब भी आप गलत खाते हैं या आपके पेट में toxins हैं या आप स्ट्रेस हैं तो आपके ब्लड में एक नेचर आएगी कि आपका ब्लड हमेशा थिक हो जाएगा और थिक ब्लड बेसिकली आपकी बीमारियों का कारण है और वो एसिडिक भी हो जाएगा तो अब और ज़्यादा बीमारी बढ़ेगी। बीमारी कौन सी होगी कि आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ेगा। दूसरी बात है आपकी जो वाइट वाइट ब्लड सेल्स हैं उस ब्लड में they are not feeling good because वहां पर toxins बहुत हैं, या तो वो ओवर रिएक्ट करेंगे या वो सरेंडर करेंगे। याद रखिएगा, जब भी आप पेठे का जूस पीते हैं तो आप अपने ब्लड को एक विशेष प्रकार का माहौल देते हैं जिसमें आपका ब्लड एक बार फिर गाढ़े की जगह पतला होना शुरू हो जाता है और वो एसिडिक मीडियम से एल्कलाइन मीडियम की तरफ जाने लगता है। एल्कलाइन मीडियम में आपके ब्लड में दो चीजें होती हैं। नंबर एक, एक तो आपके जितने भी toxins हैं वो मरने शुरू हो जाते हैं एल्कलाइन मीडियम में, क्योंकि वो एसिडिक मीडियम में ही जिंदे रहते हैं। और दूसरी बात यह है कि जो आपका इम्यून सिस्टम है उसे एक सांत्वना या उसे एक सपोर्ट मिलती है कि वो अब कंफ्यूज नहीं हो रहा है उन toxins के बीच में। और जब भी आपका इम्यून सिस्टम एक्टिव रहेगा और डिसिप्लिन रहेगा, यही आपकी सबसे बड़ी आवश्यकता है, क्योंकि इम्यून सिस्टम अगर ओवर रिएक्ट हो गया तो भी ऑटो इम्यून डिजीज कर सकता है, और अगर वो सरेंडर कर गया तो और बहुत सारी इन्फेक्शन की डिजीज शुरू हो जाएगी। इसलिए अगर आप ब्लड के लेवल पर अपने आप को बेहद हेल्दी महसूस रखना चाहते हैं तो आप पेठे के, सफेद पेठे का जूस रेगुलरली पीते रहें। सातवीं चीज जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं वो है लीवर। बेसिकली आपका लीवर एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल को अदा करता है। वो प्रोटीन को ब्रेक आई मीन बनाता है, फैट को ब्रेक करता है और आपके बाइल्स को फॉर्म करता है। अगर आपका लीवर अपने ऑप्टिमम लेवल पर काम नहीं कर रहा है तो ये तीनों चीजें नहीं होंगी। तो कभी आपको प्रोटीन लेनी पड़ेगी, कभी आपके बाइल जूस नहीं बन रहे तो आपको कॉन्स्टिपेशन और दूसरे प्रॉब्लम आनी शुरू हो जाएगी। कहने का मतलब है आपको एक ऐसी चीज चाहिए जो आपके लीवर को रेगुलरली बगैर किसी केमिल, केमिकल के एम्पावर करते रहे। क्या आप जानते हैं कि अगर आप लीवर को पूरी तरह से हेल्दी रखना चाहते हैं तो ये ऐश गॉड यानी कि पेठे का रस आपकी पूरी तरह से हेल्प कर रहा होगा। आपके लीवर को एक ऐसा माहौल मिल रहा होगा जिसमें वो अपने ऑप्टिमम लेवल पर काम कर रहा होगा। आठवीं चीज है आपका हार्ट। मैं पढ़ रहा था कि क्या हम अपने कोलेस्ट्रॉल से पीछा छुड़ा सकते हैं। एक बड़ी बुक है जिसका नाम है हाउ नॉट टू डाई, और उसमें लिखा था कि अगर आप ऐश गॉर्ड के जूस को पीते रहें, रेगुलरली इसका सेवन करें, तो आपका जो प्लेक है यानी कि जो जमावड़ा है आपके आर्टरीज में, वो घुलना शुरू हो जाएगा, आपकी बॉडी उसे रिमूव करना शुरू कर देगी, यानी कि अब आप अपने हार्ट को बचा सकते हैं। नौवीं चीज जो बड़ी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, वो है आपके लंग्स। क्या आप जानते हैं कि आपके लंग्स में 24/7 हवा के द्वारा बहुत सारे बैक्टीरिया जाते हैं, बहुत सारे वायरस जाते हैं, बहुत सारी गंदगी भी जाती है, और आपके जो आई मीन लंग्स हैं कई बार वो म्यूकस क्रिएट करने लगते हैं जिसको हम फ्लेम कहते हैं। कई बार इस फ्लेम को ढीला करने के लिए हमें एक्सपेक्टोरेंट की आवश्यकता पड़ती है, यानी कि हमें कफ सिरप दिए जाते हैं ताकि वो बाहर निकले। आप चौंक जाएंगे, अगर नेचुरल एक्सपेक्टोरेंट आप चाहते हैं तो वो सिर्फ और सिर्फ सफेद पेठे का जूस है। आज से शुरू करिए और आप अपने लंग्स को पूरी तरह से फ्री कर देंगे, डिटॉक्सीफाई कर देंगे, यानी कि क्लीन करना शुरू कर देंगे। अगर मैं आपसे दसवीं बात कहूं तो आपके याद रखिएगा, आपके पास एक ब्रेन है, उसको वियर एंड टीयर के लिए रोजाना उसको भी एक पावर चाहिए। तो इसमें जो आयरन है आपके आई मीन एस्कॉर्ट के जूस में, वह आपके ब्रेन को पूरी तरह से ताकत या आप कह सकते हैं एम्पावर करता रहता है। और इतना ही नहीं, इसमें बी टू भी है, राइबोफ्लोविन भी है, तो जो आपका नर्वस सिस्टम है उसको भी इसी यहां से स्ट्रेंथ मिलती है, यानी कि तन भी पूरा हो रहा है और मन भी पूरा हो रहा है, तो धन भी कमाएंगे ना फिर इसके साथ नेचुरली। और अगर मैं ग्यारह आई मीन अलेवेंथ पॉइंट की बात करूं तो इसमें कुछ ऐसे तत्व भी हैं जो बेसिकली आपकी एंग्जाइटी और स्ट्रेस को पूरी तरह से आई मीन आपसे पीछा छुड़ा, आपका पीछा छूट जाएगा और आपको नींद बहुत बढ़िया आएगी, क्योंकि इसमें एक छोटी सी बहुत ही प्यारी सी मात्रा सीडेटिव की भी है। सीडेटिव को समझ लेते हैं, जो आपकी बॉडी को रिलैक्स करता है, यानी कि आपके पास मसल रिलैक्सेंट की हमेशा आवश्यकता पड़ती है। कई बार हम सुबह उठते हैं तो ऐसा लगता है रात की बदन टूट रहा है। अगर आप चाहते हैं कि आपकी बॉडी को, आपको एक मसल रिलैक्सेंट मिले, तो वो याद रखिएगा सफेद पेठे का रस आपके लिए पूरी तरह से मसल रिलैक्सेंट का काम करेगा। और बारहवीं चीज जिसे आप नहीं भूल सकते वो है एनर्जी।
याद रखिएगा, इतना ही नहीं, ये एंटीऑक्सीडेंट भी है और इसमें बहुत सारे और भी मिनरल हैं। इसमें जिंक भी है, इसमें कैल्शियम, आई मीन इसमें विटामिन सी भी है, इसमें बी टू भी है, इसमें फॉस्फोरस भी है, इसमें राइबोफ्लोविन भी है, इसमें कॉपर भी है। और ये सब मिलकर आपको एक ही चीज़ देते हैं, वो है एनर्जी, यानी कि आपके अंदर काम करने की इच्छा। आप चीज़ों को कल पर नहीं टालेंगे। सोचिए, आपकी पूरी आई मीन शरीर को और आपके पूरे के पूरे माइंड को बदलने के लिए या पॉजिटिव रखने के लिए कितना इंपॉर्टेंट है सफ़ेद पेठे का जूस। अब आपका सवाल होगा, इसे कैसे पिया जाता है, ये कितना महंगा पड़ता है। अगर मैं महंगाई की बात करूं तो इतने फ़ायदे देखकर आपको ये महंगा नहीं लगेगा, क्योंकि अगर आप एक किलो पेठा लेते हैं और एक आदमी है तो आप तीन दिन तक इस पेठे को यूज़ कर सकते हैं, यानी कि आप तीन बार इसको पी सकते हैं या इवन चार बार भी पी सकते हैं। इसको पीने के लिए आपको करना इतना है कि इसका छिलका जरूर उतारना है, नहीं तो आपका ये जूस कड़वा हो जाएगा। इसके बीज भी उतार देने हैं और फिर आपके पास जो ब्लेंडर है उसमें डालिएगा और टुकड़े कर लीजिएगा उसके। और टुकड़े करने के बाद आप यूँ समझिए कि एक गिलास जितना है उसमें टुकड़े बाल डाल लीजिएगा। वही टुकड़े बेस बेसिकली आप अपने ग्राइंडर में डाल दीजिएगा, ब्लेंडर में डाल दीजिएगा, थोड़ा सा पानी डाल दीजिएगा और फिर आप कॉटन के कपड़े से उसे अच्छी तरह से निचोड़ लीजिएगा। आपका एक गिलास पूरा हो जाएगा। अगर वो बहुत ज़्यादा थिक है तो आप थोड़ा पानी भी मिला सकते हैं। आप यूँ समझिए छोटा गिलास या मीडियम गिलास आप एक बार में पी सकते हैं। कब पीना है? सबसे बढ़िया तो ये रहेगा कि आप खाली पेट पिएं, लेकिन अगर इसे आप दोपहर के खाने के बाद जब आपको मन करता है कुछ खाने का और आप तलाश कर रहे होते हैं समोसे की, मिठाई की या नमकीन की, उस समय भी पी सकते हैं। फिर आपको ये भूख नहीं लगने देगा और आपको एनर्जी भी मिलेगी, डाययूरेटिक इफेक्ट भी मिलेगा और आपकी बॉडी पूरी तरह से क्लींज या डिटॉक्सीफाई भी हो रही होगी। यहाँ पर कुछ लोग ये कहते हैं कि इसमें नमक भी मिला लेना चाहिए। मैं ये मानता हूँ कि अगर आप ढंग से पढ़ें तो हमारी बॉडी या हमारी किडनीज बेसिकली वाटर वाटर रिटेन कब करती हैं? हमारा जो बॉडी में आई मीन जो वाटर रिटेन रहता है वो तब रहता है जब हमारे पास सोडियम की अधिकता होती है। अगर आप नमक मिलाएंगे तो ये रिटेन्ड हो जाएगा पानी पूरा का पूरा, और इसका जो डाययूरेटिक इफेक्ट है, यानी कि जो बाहर फेंक रहा है यूरिन के रास्ते से बहुत सारे toxins को, वो रुक जाएगा। आप इसे नेचुरल अवस्था में ही पिए ना, यूं समझिएगा। दिन में आप एक बार भी पी सकते हैं और दो बार भी पी सकते हैं। आप कई बार पूछेंगे कॉस्ट कितनी है, तो आप यूं समझिए कि तीस पैंतीस रुपए किलो आपको ये इजीली मिल जाएगा किसी भी मंडी में, या आप किसी भी अपने वेजिटेबल वेंडर को कह सकते हैं कि वो ला कर देता रहे आपको तीसरे या चौथे दिन, और आप इसकी प्रक्रिया को परमानेंट कर दें अपनी फैमिली में, और फिर देखेंगे कि आप लाखों हजारों रुपए की जो दवाइयां इधर उधर से हम खाते रहते हैं उससे आपकी बचत होगी। इस वीडियो को अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक करें ना करें, लेकिन शेयर जरूर करिएगा। पहली बार आए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वो चारों गिफ्ट उनको जरूर अवेल करिएगा। Thank you very much.